नमस्कार, स्वागत है आपका LIVE Khabar में। मैं हूं आपके साथ नाजनीन खान। चलिए रुक करते हैं यूपी की पांच बड़ी खबरों की तरफ। मुन्ना बजरंगी की हत्या से जहां पूरे यूपी का माहौल गर्म है, तो वहीं बांदा जिले में बंद मुख्तार अंसारी दो दिन से बैरक से बाहर नहीं निकलने की चर्चा भी जोरों पर है। मुख्तार अंसारी के बेटे अब्बास अंसारी ने प्रदेश सरकार की कानून व्यवस्था को फेल बताया और कहा कि योगी राज में अपराधी बेलगाम हो गए हैं। उन्होंने कहा कि इस सरकार में अपराधियों को खुली छूट है, पुलिस कर्मियों और अधिकारियों को पूरी पावर नहीं दी गई है कि वो कानून व्यवस्था को ठीक से कायम रख सके। उन्होंने बीजेपी नेताओं पर भी अपराधियों की मदद करने का भी आरोप लगाया। वहीं मऊ जिले की पंचायत अध्यक्ष उर्मिला जायसवाल को टेंडर दिलाने के नाम पर लगातार धमकियां मिल रही है। वहीं उर्मिला जायसवाल के प्रतिनिधि और उनके बेटे अविनाश जायसवाल ने साथ उनके समर्थक और वैश्य समाज के अध्यक्ष बीजेपी महिला मोर्चा के जिला अध्यक्ष मीना जायसवाल ने जिला अधिकारी को ज्ञापन दिया, जिसमें उन्होंने मामले की जांच और खुद की सुरक्षा की गुहार लगाई है। वहीं मुजफ्फरनगर में भारी बारिश का कहर टूटा। मामला थाना नई मंडी क्षेत्र के कुकड़ा ग्राम का है, जहां सुबह सवेरे सतीश सैनी नाम के व्यक्ति के घर पर आफत की बारिश हुई। दरअसल वहां जमकर ताबड़तोड़ बारिश से घर पर छत गिर जाने से मजदूर युवक और एक छोटी बच्ची सहित अन्य व्यक्ति भी घायल हो गए। साथ ही घर में रखे उपयोगी सामान भी ध्वस्त हो गए, जिसके बाद मौके पर पहुंचे स्थानीय पटवारी ने महज जानकारी पर मदद का आश्वासन दिया। जबकि योगी सरकार में प्रकृति आपदा पर सरकार की तरफ से 24 घंटे में मदद के आदेश दिए गए हैं। फर्रुखाबाद के जहानगंज में बीती रात गाय कटने जाने पर अवशेष मिलने से सनसनी फैल गई। बता दें कि बीती रात गुलहरिया में प्राइमरी पाठशाला के निकट मक्के के खेत में गाय काटी गई। मक्के के खेत में गाय के अवशेष मिलने से सनसनी फैल गई। सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने मामले की पड़ताल शुरू कर दी है। पुलिस ने अज्ञात आरोपियों के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज कर लिया है। पुलिस की सूचना पर पशु चिकित्सक डॉक्टर अमित दुबे ने गाय के अवशेष कब्जे में लेकर उनका सैंपल ले लिया है, जिसके बाद के जिसके परीक्षण के बाद पता चलेगा कि किस जानवर के अवशेष हैं। अक्सर विवादों में रहने वाले मुरादाबाद नगर निगम में एक बार फिर सवालों के घेरे में आ गया है। बता दें कि निगम में काम कर रहे 104 सफाई कर्मियों का कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं है। नगर की सफाई का जिम्मा हिंदुस्तान सिक्योरिटी कंपनी को दिया गया था। कंपनी ने सफाई कर्मियों का रिकॉर्ड नगर निगम से मांगा तो निगम के अधिकारियों ने 800 कर्मचारियों का रिकॉर्ड कंपनी को दिया। कर्मियों के आरपीएफ खाता खोलने के लिए कंपनी ने जरूरी दस्तावेज निगम से मांगे तो निगम ने अधिकारी की लापरवाही सामने आई। निगम में 104 संविदा कर्मियों के दस्तावेज कंपनी को सौंपे ही नहीं, जबकि छियासी कर्मियों के आधार कार्ड गलत पाए गए। निगम को सौंपी गई छप्पन कर्मियों की यूएएन नंबर गलत दर्ज किए गए थे, जबकि 246 संविदा कर्मी के दस्तावेजों में गड़बड़ी और बगैर दस्तावेज होने के बावजूद भी सफाई कर्मियों को वेतन भुगतान किए जाने के निगम को अब तक डेढ़ करोड़ से ज्यादा का चूना लग चुका है। फिलहाल खबरों में इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहिए LIVE Khabar. नमस्कार।